असलम लेकूम फ्रेंट्स कैसे हैं आप लोग उमीद है ठेक टाक होंगी आद में बचों की परमाज में चिकन वाइट हांटी बनाने लगी हूँ सोचा आपके साथ की रस्टिक शेयर कर लो चलिए स्टार्ट करते हैं इसके लिए मैंने एक किलो के करीब चिकन लिया है इसको इसको इसको चोटे पीचिस में कट कर लिया है इसके लिए मुझे दो कपे क्रीम में दही लिया है बिल्ट पैक क्रीम लिया है सफेद मिर्च एक टी स्पून लिया है काली मिर्च एक टी स्पून एक मीटियम साइज का प्यास लिया है इसको इस तरह से चॉप कर लिया है बा लेस नादरख हरी मीच इस तरना से मैंने इसको ब्रेंड कर लिये एंड शाल्ट जितना आप लोग किसंद करते हैं इस तरह डालिएगा चलें स्टार्ट करते हैं एक पैन में हमने ओल डाला इसमें आप चौ पनियांट डालेंगे हलका सामने इसको सौते करना इसको ब्राउन नहीं करना हमने प्यास माल सौते हो चुका है इसमें हम लेस नादर रख और हरी मीच का पीस्ट आप करने करते हैं जाप करते हैं आप शाप करें आपके नहीं करते हैं पची है नहीं को नहीं करेंगे भूरा साइस को भून लेंगे फिर हम इसमें इनम साइस का ट्माटर आड़ करेंगे हमने अपने टड़के को बूखल भी ब्राउन रही करना क्योंकि ग्रेवी के लिए हमें थोड़ा साइस का मसाला चाहिए इसमें यह सब चीजें सरफ डालते हैं और एड़ी के लिए हमें थोड़ा सा प्याज और टमाचब इसमें एक ते हम चिकन एड करते हैं हम एड़े लुखते सब यह अब हमने इसको थोड़ी देर के लिए भाम ते रखके रख देना हैं अव चिकन ने अपना पानी छोड़ दिया है यह देखें अब हम निसने काली मिर्च, नमक, स्फेद मिर्च, वाइट पेपर, एक ती स्पून हमिस में भूना उटा धनिया एड़ करेंगे अची धरंकित को मिक्स करेंगे इसको ठात देंगे बदाम का हमने 10-12 बदाम लिए है उसको हमने छील लिया और उसका हमने पेस्ट बना लेना है एक स्पून दही डाल कि मैंने इसका बदाम का इस तरह से पेस्ट बना लिए है चिकन हमारा अच्छी तरह से गल चुका है और खोड़ा थामने इसको भून लिया है अब हम इसमें दही एड़ करते हैं इसको थोड़ी सी देख हम इसको धक्के रख देंगे इसको अपनी हांदी थोड़ा सा हम इसको और पकने देंगे थोड़ा सा हम इसको बगया धकन के भूल देंगे प्लेन थोड़ी तेस करतेंगे अब हम इसमें बडाम बाला पेस्ट एड़ करते हैं जो हम्जोरा लुपुला झानतों। तकरीबन हमारी हांडी रेडी होने वाली है क्योंकि यह दिखे यह ओईल चोड़ रही है जिखे लेटाई लेटाई प्रफ़ कर दोड़ कि यह दोड़ के अदिए अदोड़ कर दोड़ के अद्धिक झाले है अच्छी तरह भूंग लिया है हमने अपना हान्वी को चिकन हमारा ओल छोड़ जुगा है यह देखें अब हम इसमें क्रीम एड करते हैं मिल प्रीम एड करते हैं वन केजी है तो उसमें वन प्रीम एड करते हैं चिकन बूल्स वाइड हांटी तकरीपन हमारी रैड़ी होने वाली है क्रीम एड करते हैं हम इसको फोड़ी देर के लिए हम इसको अच्छी प्रीम पर रखतेंगे साथ ही हम इसमें धनिया एड करतेंगे चिकन वाइड हांटी हमारी रैड़ी है थोड़ी से क्रीम एन गार्णिश के लिए रखती थी और थोड़ी से कटवे बदाम के साथ इसको गार्णिश कर दिया उमीद हैं आपको रेसिपी पसंद आई होगी दौा में याद रखेंगे आमना फुरंग को अजाज़त दीजिए अल्ला हाफेज अजिए